उज्जैन यात्रा के दौरान महादेव शिव के नाग ने आकर जो किया उसे देख वहां मौजूद हर कोई हैरान था। इस वीडियो में हम आपको महादेव शिव का एक अनोखा चमत्कार दिखाने वाले हैं, परंतु इससे पहले जो भी महादेव के सच्चे भक्त हैं कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से हर हर महादेव जरूर लिख देना। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बिहार के रहने वाले हरिपाल जी की, जिन्होंने अपनी ये सच्ची घटना हमारे साथ शेयर करी है। हरिपाल जी बिहार के एक छोटे से गांव में अपनी पत्नी और अपनी एक बेटी के साथ हंसी खुशी जीवन व्यतीत कर रहे थे। उनकी बेटी रेखा बहुत ही आज्ञाकारी और हंसमुख थी। उसकी अच्छी आदतें और गुणों से गांव का हर कोई प्रभावित था। वह महादेव शिव की बहुत सच्ची भक्त थी और सोमवार के दिन वो उपवास रखा करती। हरिपाल जी बताते हैं, एक बार हमारी बेटी रेखा के व्यवहार में परिवर्तन आने लगा। कभी कभी वो अजीब हरकतें करने लगती, जैसे अचानक बिना बात पर उसे गुस्सा आने लगता तो कभी रोने लगती। धीरे धीरे उसका हंसता खेलता चेहरा उदास रहने लगा। वो बिल्कुल शांत सी हो गई थी और अपने आप को एक कमरे के अंदर बंद रखने लगी थी। हरिपाल जी बताते हैं कि मैंने अपनी बेटी को कई अच्छे डॉक्टरों को दिखाया, परंतु कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था। कई लोगों के सुझावों पर मैं अपनी बेटी को कई बाबाओं के पास भी ले गया, परंतु किसी भी चीज़ का मेरी बेटी पर कोई असर नहीं हो रहा था। हरिपाल जी आगे बताते हैं कि एक बार मेरी पत्नी की बहन हमसे मिलने आई। हमारी बेटी की हालत देख उसने हमसे कहा कि ये मुझे कोई ऊपरी बुरी शक्ति लगती है जो हमारी बेटी को परेशान कर रही है। आप एक बार रेखा को लेकर उज्जैन के प्रसिद्ध मंदिर महाकालेश्वर के दर्शन कराओ। वहाँ महादेव शिव स्वयं महाकाल ज्योतिर्लिंग के रूप में विराजमान है। इस मंदिर के अंदर हर बुरी शक्ति का अंत होता है और मुझे लगता है कि हमारी बेटी के ऊपर से भी हर बुरी बला महाकाल के दर्शन से दूर हो जाएगी। हरिपाल जी बताते हैं कि मैंने तुरंत उज्जैन की 2 बस की टिकटें बुक करा दी और अगले ही हफ्ते उज्जैन की तरफ मैं अपनी बेटी के साथ निकल पड़ा। परंतु उज्जैन के रास्ते पर प्रताप नगर के पास अचानक मेरी बेटी रेखा को ना जाने क्या हुआ, वो जोर जोर से चिल्लाने लगी कि मुझे यहाँ से जाना है और बस ड्राइवर ने भी बस रोक दी। हरिपाल जी आगे बताते हैं कि मुझे अपनी बेटी को संभालना मुश्किल हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि उसमें कोई दूसरी ही शक्ति है जो उसे ताकत दे रही है और भागना चाहती है। हरिपाल जी कहते हैं कि मैंने और बस में बैठे कुछ लोगों ने रेखा को पकड़कर शांत करना चाहा तो उसने हम सभी को धक्का दे दिया और बस के बाहर निकलकर रोड पर भागने लगी। मैं समझ नहीं पा रहा था कि आखिर मेरी बेटी के साथ ये सब चीज़ हो क्या रही है और मेरी आंखों से बस आंसू निकले जा रहे थे। मैंने महादेव को मन ही मन याद किया और कहा, हे भगवान, मेरी बेटी को बचा ले। और अपनी बेटी का पीछा करते हुए मैं भी रोड में भागने लगा। तभी मैंने कुछ दूरी पर ऐसा देखा जिस पर मुझे खुद विश्वास नहीं हो रहा था। एक जटाधारी साधु जिसके एक हाथ पर कमंडल था और दूसरे हाथ पर उसने रुद्राक्ष की माला पकड़ी हुई थी और गले में सांप को शॉल की तरह लपेटे हुए था। उसने मेरी बेटी को रुकने को कहा और मेरी बेटी रुक भी गई। और फिर बाबा के गले से वो सांप निकलकर मेरी बेटी के पास जा पहुंचा और कुछ ही देर में मेरी बेटी ज़मीन पर लेट गई और वो सांप वापस बाबा के गले में जा लिपटा और फिर वो बाबा वहां से चला गया। मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये क्या हो रहा है और आखिर कौन है वो साधु। मैं दौड़कर अपनी बेटी के पास पहुंचा और उसे पानी डाल होश में लेकर आया। जब मेरी बेटी होश में आई तो मुझे देख वो पापा बोली। ये सब सुन मेरी आंखों से खुशी के आंसू निकल पड़े। करीब एक साल हो गया था इस शब्द को उसके मुंह से निकले। मेरी बेटी के चेहरे पर फिर से वो पुरानी मुस्कान वापस लौट आई थी। मैं अपनी बेटी को महाकाल के दर्शन को ले गया। दर्शन कर हम वापस खुशी खुशी घर आए। अब मेरी बेटी फिर से वही पहले की तरह हंसती खेलती खिलखिलाती बेटी हो चुकी थी। महाकाल के आशीर्वाद से ही वह वापस पूरी तरह स्वस्थ हो चुकी थी। दोस्तों, महादेव के ऐसे कई चमत्कार और किस्से हैं जो अपने आप में अद्भुत हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ चमत्कार हुआ है या आपके आसपास ऐसी कोई घटना घटी है तो हमें कमेंट बॉक्स में अपनी कहानी जरूर लिख भेजें। अगली वीडियो में हम आपकी वही शिव चमत्कार की कहानी दिखाएंगे।